हलो फ्रेंड्स यदि आपका आखरी महिना चल रहा है और आपको डॉक्टर ने बताया कि आपके बच्चे का वजन कम है और आपको चिंता हो रहेगे अब आप क्या करें तो मैं डॉक्टर सुशिला सैनि गाने क्लॉजिस न अप्सेशिशन आज आपके एसी सवाल का जवाब नहीं हट सकते तो ऐसी स्थिती में यदि जब भी डॉक्टर आपको यह बताते हैं कि आपके बच्चे का वजन कम है जितना होना चाहिए उतना वजन नहीं है तो उसका कारण रूणना पड़ेगा कि आखिर कारण क्या है और बच्चे की मैचॉरिटी क्या है एक्जिक्ट बच्चे का वजन कारण होता है या प्लसेंटा से बच्चे को जाना चाहिए वो नहीं जा रहा होता है ऐसे स्थिती में बच्चे का वजन कम हो जाता है क्योंकि बच्चे को proper nutrition नहीं मिलते हैं और जो दूसरा एक common कारण है कि मा का nutrition ही पूरा नहीं हो रहा यानि कि मा को ही खाने को नहीं मिल रहा है जो कि बहुत ही lower star के लोगों में देखा जाता है जहां कि खाने की कमी होती है तो ऐसे सिती में बच्चा भी कमजोर पैदा होता है क्योंकि मा को नहीं मिल रहा है तो definitely बच्चे को भी नहीं मिलेगा लेकिन ये ती मा अच्छे से खा पी रही है और बच्चे को नहीं मिल रहा तो फिर वो placenta का problem होता है internal problem है तो वो हमें रंगिन सोनोग्राफी से कलर डॉपलर से पता चल जाता है अब दूसरा assessment यह किया जाता है कि जो बच्चा अभी है उसका exact वजन अभी कितना है जब भी बच्चे का वजन 2.5 किलो के नीचे होता है तो उसी low birth weight में count किया जाता है और इसके अलावा 2 किलो से कम हो तो very low birth weight हो सकता है और 1.5 किलो से भी कम है तो वो काफी serious necessity हो सकती है तो exact estimation of weight जरूरी है आगे का decision लेने के लिए साथ ही साथ ये भी दीखा जाता है कि बच्चे की चारो तरफ पानी कितना है यदि पानी बहुत कम है, सूप गया है तो फिर urgently हमें delivery का decision लेना होता है क्योंकि जब पानी नहीं होता है तो बच्चे को घूमने के जगह नहीं मिलती है और बच्चे का जो आवल लाइकल कोड है वो compress होने का खत्रा पैदा हो जाता है जिसके वज़े से blood circulation और रुख जाता है और बच्चे के death होने के समभावना ही बढ़ जाती है तो यानि कि यदि आपका जो महिना है नवा महिना चल रहा है यानि कि अगर 36 weeks के उपर है और बच्चे का वज़न कम है और उसका पानी भी कम है तो फिर हमें अर्जेंटलि उसके delivery करवा लेनी चाहिए और ऐसे सिति में जनरली सेजेरियन सेक्षन यानि कि operation से delivery ही advice की जाती है दूसरा यदि बच्चे का blood flow भी नहीं मिल रहा यानि कि color doppler में ऐसा पाया गया है कि बच्चे का flow आगे नहीं जा रहा है उल्टा बहरा यानि reverse doppler flow आ रहा है तो वो एक urgent indication है कि जहां में delivery plan करनी पड़ती है ऐसे इस्तिती में इस बात को ignore किया जाता है कि बच्चे का वजन कितना है जितना भी वजन हो लेकिन यदि IUGR है और reversal of flow आ रहा है यानि कि खून का flow का direction उल्टा आ रहा है तो फिर definitely delivery करानी ही होती है ऐसे इस्तिती में हमें ये समझना चाहिए कि बच्चे को NICU आने की nursery में भीजने की ज़रूरत पढ़ सकती है क्योंकि बच्चा कमजोर होता है मैचोर नहीं होता है और कई बार बाहर आने के बाद बच्चे को सांस लेने में तकलिफ हो सकती है या nutrition नहीं मिलने के कारण बहुत ज़र कमजोर होने की कारण वो जो environmental conditions है उनको face नहीं कर पाता तो ऐसी इस्तिती में उसे NICU में रखना ही सुरक्षित होता है ये mentally ज़रूर पेपैर हो जाएं कि जब ऐसी को इस्तिती बनती है तो बच्चे के NICU में जाने की संभावना है बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और जनरली दो से तीन दन तक उसे observation के लिए रखा जाता है और यदि सब ठीक रहता है तो बच्चे को मा के पास shift कर दिया जाता है तो आपको यदि ये बताया गया है कि आपके बच्चे का वजन कम है तो डेफिनिटली आपको एक रंगीन सोनोग्राफी करवानी चाहिए और उसके हिसाब से डॉक्टर से कंसल्ट करकर डिसीजन लेना चाहिए और यदि मैचॉरिटी पूरी हो गई है यानि 34 वीक प्लस आ रहे हैं तो डेफिनिटली आप डिलिवरी प्लाइन कर सकते हैं क्योंकि जब बच्चा बाहर अमारे हाथ में आ जाता तो डॉक्टर्स उसको अच्छे से संभाल पाते हैं उसके अच्छे से केयर कर पाते हैं और उसका पूरा ध्यान रख पाते हैं डिसीजन जल्दी ले, फास्ट ले और डॉक्टर से सलहा डॉक्टर के टच में रहे हैं और डॉक्टर जैसे आपको अडवाइस करते हैं उन पर विश्वास कीजिए और डिसीजन लेने में मदद कीजिए ताकि आप और आपका बच्चा सुरक्षित रहे हम आप से फिर में लेंगे एक नए वीडियो में नहीं जैनका एक साथ अपतर टमश्कार